नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब लीजी हम फिर से हाजिर है आपके लिए आपके फाइदे की खबरों वाले न्यूस बुलितिन के साथ आज आपके काम की कई बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही है ये सबी खबरे बड़े काम की है तो चलिए जानते हैं आज की सबी बड़ी अपडेट्स पहली बड़ी अपडेट है कि नोट बंदी के तोरां काली कमाई पर अब भुगतान इसके अलावा दूसरी बड़ी खबर है कि एक अपरल से नो पर नहीं लगेगा टेक्स दूसरी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है कि अपरेल में 7-8 गुना महंगी हो सकती है वोड़ाफोन आइडिया की सर्विस चोथी आपके फायदे की खबर है कि लगा था दूसरे दिन सस्ता हुआ डीजल याने पेट्रोल का भाव इसके अलबा पांचवी अपडेट है कि क्रहाकों के लिए खुश खबरी कमपनी के सीई-ओ टीम कुप ने किया बड़ा एलान इन सबी काम की खबरों पर एक-एक करके बात करेंगे लेकिन आपसे गुजारिश है कि ये वीडियो पूरा जरूर देखिए ताकि कोई भी काम की खबर आपसे छूट ना जाए तो आईए बिना देर किये जानते हैं आज की सबी बड़ी खबरे पढ़ते हैं पहली बड़ी खबर की ओर नोट बंदी के दोरान काली कमाई पर अब भुगतार दोस्तो आठ नमबर 2016 को प्रधानमंजी नरिंडर मोदी ने अचानक से नोट बंदी का एलान किया था पांसो और हजार रुपे की नोट चलन से बाहार कर दिये गए उस दोरान जूलर्स को ये छूट मिली थी कि वे बैंक में कितने भी पांसो हजार के नोट जमा करा सकते हैं इस छूट का कुछ जूलर्स ने गलत फायदा उठाया और ब्लेक मनी को वाइट मनी करने में खुब पैसे कमाए अब उन्हें काली कमाई के बदले भुपतान होगा इंकम टेक्स डिपार्टमेंट ने शक्त के दायरे में आये जूलर्स को नोटिस भीजना शुरू कर दिया है जिसके मताबिक उस दोरान जितनी बिक्री हुई है वे ब्लेक मनी की हुई है अब बात करते हैं दूसरी बड़ी खबर की एक अप्रेल से इन नौक पर नहीं लगेगा टेक्स एक अप्रेल 2020 से शुरू होने वाले फाइनेशल येर में आपको दो टेक्स सिस्टम मिलेंगे इसमें आपको तया करना होगा कि कौन सा आपके लिए बहतर है नया टेक्स सिस्टम चुनने वालों को 70 टेक्स एक्जेप्शन और डिडेक्शन से हाथ दोना होगा वहीं इन में 80C के तहट निवेश में मिलने वाली 1.5 लाक रुपे तक की छूट सेक्सन 80D के तहट Health Insurance Premium Payment और 80TTA के तहट बचेट खाते या पोस्ट ओफिस खाते में जमा पर मिलने वाले ब्याज पर डिडेक्शन भी शामिल है अब रुप करते हैं तीसी बड़ी खबर का अप्रेल में 7-8 गुना महंगी हो सकती है वोडा आइडिया फोन की सर्विस दोस्तों हो सकता है कि आने वाले दिनों में वोडा फोन आइडिया के यूजर्स को सर्विस जारी रखने के लिए 7-8 गुना ज़ादा सुल्क देना पड़े वोडा आइडिया ने मोबाइल डेता के लिए सुल्क बढ़ाकर न्यून्तम 35 रुपे प्रति जीबी की दर ते करने की मांग की है आएज जानते हैं चौत्री बड़ी खबर लगादार दूसरे दिन सस्ता हुआ डिजल जाने पेट्रोल के भाव पेट्रोल डीजल की कीमतों में शुक्रवार को आम आदमी को बड़ी रहात मिली है शुक्रवार को डीजल की कीमतों में 5-6 पैसे प्रती लीटर की कटोती की है इसके बाद दिल्ली में 1 लीटर डीजल का भाव 64.60 रुपे हो गया है वहीं एक लिटर पेट्रोल के लिए आपको 71.96 रुपे खर्श करने होंगे तेल कंपनिया सुबह 6 बजे से ही पेट्रोल लेट और डिजल के नई रेट्स जारी करती है रुकरते हैं पांच वी बड़ी खबर की और ग्रहाकों के लिए खुशकबरी कंपनी के CEO टिम कुक ने किया बड़ा एलान एपल इंक के CEO टिम कुक ने कैलिफोर्निया में हुए शेर होलडर बैठक में कहा कि इस साल उनकी कंपनी भारत में ऑनलाइन स्टोर खोलेगी बिते बुद्वार को कुक ने कहा इसके लिए हमें सरकार से मंजूरी चाहिए कुक ने ये जवाब एक शेर होलडर द्वारा पुछे गए सवाल पर दिया था इस दोरा उन्होंने साफ तोर पर कहा कि एपल यह नहीं चाहती कि भारत में उसका कारोबार कोई और संबाले शेर होलडर्स के साथ इस बैठक में टीम पुक ने यह भी कहा कि भारत सरकार से उन्हें इसके लिए भी मंजूरी नहीं मिली है हम 12 सरकार से बात कर रहे हैं हमें पूरा वरोसा है कि जल्द ही ये मंजूरी मिल जाएगी तो दोस्तों ये थी आपके काम की वो खबरे जो आपको सीधा फायदा दिला सकती है आपको ये सबी खबरे कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताईए और हाँ ऐसी ही खबरे पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले